अलो स्टुडेंट्स, वंस अगेन मैसल मौम्माद इरिशाद, फैकल्टी इन जूलोजिक, इन सी एल्सी, मैं यहां पे पिछले चार साल से वर्क कर रहा हूं, और यह एक बड़ा ही इनोवेटिव प्लेटफॉर्म है, जिस पर अपन यह सब चीज सीखने ही कोशिश कर रहे है उसी का एक क्रम है, यह गुरु नहीं थी, इसके तहट मैं और मेरे कली हम मिलके आपको जो हैं, सेलेक्टिट इंपॉर्टेंट क्वेश्टन्स, बहुत ही अच्छे क्वेश्टन्स, जिनको अपन कह सकते हैं, इवल्यूशन के, आज उनको अपन डिसक्स करने ही कोशिश करत जाकर हम उसको डिसक्स करेंगे, सो डेट इएज एवल्यूशन के आपको यहां पर हम बालिंग्वल यूश करेंगे, मैं पहले कहले तो हूँ कि पिछिली वार एक बात आई कि इसमें यह होता है कि इंग्लिश वाला घुश्य सुन रहा है इसको इसको इस तरह का हम कोशिश हमारी कोशिश यह है कि Hindi medium के StuDents पी equally beneficial हों और बैनिफिटेड हों और English medium के सुदेंट भी equally benefited हो तो इस बात की कोशिश करते हैं तो Hindi medium वाले एने सोचेंगे साब इंग्लिश में क्यों बोल रहे हैं और English medium वाले एने सोचेंगे साब हिंदी में एक्स्प्रेंट कर रहे हैं तो ये मेरे कलीव हैं मैं मैं अनुहार चंदेलिया टीम प्यूलो जी शितक है और हम पिछले एवलुशन के कुछ टॉपिक आपके सामने डिसकस किये थे और अब अपने एवलुशन पर आगे उसी क्रम को आगे बढ़ाते वे डिसकस कर और ये एक शांडर प्लेट्फोर्म है जिसमें आपसी डिसकस से आप भी कुछ सीखते हैं और एक्जाम के प्यों से वो सारी चीले हैं आपके से जीना इंप्रटेंट करते हैं तो स्टाट करने हैं कुए दूट कर्टेंट स्था प्रेंट्ट्स परिवर्टित कर सकते हैं. तो यह देखिए आप question की approach कौन से theory से लिए Hardy-Winberg theory. तो Hardy-Winberg theory में आपने पड़ा है कि कुछ ऐसे factor है जो उसकी Allyn frequency को change कर सकते हैं. तो Hardy-Winberg theory में आपने पड़ा है कि उसमें किसी भी population के अंदर जो gene pool है वो constant बना रहता है. तो gene pool constant बना रहता है उस gene pool को या उसकी gene frequency को ऐसे कौन से factor है जो उसको change कर सकते हैं. तो इसमें आप देख सकते हैं पहला boundary effect और उसके बाद तो इसमें यह आप देखें हैं first boundary effect. तो boundary effect है यह इसको change कर सकता है उसके बाद एखें absence of natural selection यह change नहीं करता है natural selection जो है वो change कर सकता है लेकिन दे रखा क्या है absence of natural selection तो natural selection यह change नहीं करेगा. next bottle neck effect bottle neck effect भी आपने पढ़े हैं दोनों effect founder effect and bottle neck effect यह दोनों ही alien frequency को change बर सकते हैं. correct answer उसके coding जाओना चाहिए देखिए fourth question जो है fourth option इसका correct option हो जाएगा. clear? आई समझें इसके साथ next question. इसके साथ next question. इसको मैं discuss कर रहा हूं यह लिए जोश्वा का बेश्वा पालविए वास्थ बेसिस अफ नेक्रो सेलेक्शन और रेजिस्टेंस वे इस वेराइटी ऑ बैक्टेरिया इन एक्सपरिमेंट आप जोश्वा एथनर लेड़र्वर्ग यह दो साइंटिस्टें इनका नाम जो आप्सạtिंस एक्सपरिमेंट यह कीं लिए फ़ंट्राइकं Tul a ग्रिए में एक्सपरिमेंट बारेणनेग्र को दिक्रीट मेंहें कष़़एंск इन इनोंने क्या किया फिलाकिंन कीक्र chec महां पर मौझूद थी पैनिसलिन तो जयातर जो माइक्रोब्स थे इकोलाई जो थे वह उस पैनिसलिन के एपक्ट से खतम होगे मर गए क्योंकि वो एंटिवाइटिक थे लेकर फ्यू अब वो बैक्टिरिया जो सर्वाइब कर गए उस एंटिवाइटिक के मीडियम में यह उ मुचना चाहरे है कि भीछ अदर बालाई वाज थी बएसिस उ नैच्रोड सने लेक्टिशन के बैसि टा तो अब बॉस्ट अप्शानग मुंटेशन वा फिर मुंटेशन हुआ तो फैले अदप्टेशन और मूटेशन का तो तो सब्सक्राइब से नहीं दूसरी बात तो यहां पर यह आप्शन ठीक है तिर जैसे एक उप्शन लिख रहा है जीन मुटेशन दूट इफेक्ट ऑगा इसका मतलब यह हो गया कि एंटिवाटिक की मौझूदगी में कोई मुटेशन हुआ हो तो मौझूदगी में मुटेशन होता तो वैसे ही मर जाता है उससे पहले कि एंटिवाटिक का एफेक्ट तो पहले होता है मुटेशन तो बाद महुआ तो वह सरवाइगी नहीं कर सकता था मर जाता है चौता है जीन मुटेशन दूट इफेक्ट ऑडीटी तो यह पर इस एक्सपरिमेंट में दूर दूर तक का कोई रिलेशन्शिप नहीं है तो इस इस लिए वह बच गए तो यह एक जीता जाकता है एक्सांपल अपने सामने है कि नेचुरल सेलेक्शन एंवार्मेंट में किस तरह से ऑपरेट करता है यह अपली का प्लेटिंग एक्सपेटिमेंट के अकोर्डिंग करेंटाश हो जाए एक सब्सक्राइए नेक्स में देख इसके NCIT में जो आपके पूरा स्ट्री ओफ एवोलुशन दे रखा है इसक्राइब कर रखा हो रहा उसमें क्लियर दे रखा है कि जो ले स्पीशिल्स जो फर्स्स ताइम इवोल्वी थी वो इनमें किस ताइम इवोल्वी थी 500 मिलियन एर से को 350 मिलियन एर से को चब करेक्ट इसके ऑन झाय है कि थी 500 मिलियन एर राफिते नятиक ऑस्पीशिशिसमें ग्राइस और उस से जो एक बात शुखिवप कर देता हूं सरण गारस ci कि jawless fishes basically यह fishes नहीं है सबसे इंपॉर्टेंट सी दिमाग मेरे को साइक्लो स्टॉम्स they are not fishes साइक्लो मीस राउंडेड स्टॉमा मीस माउ राउंडेड माउ गोल मुव वाले तो उनके अंदर जबडे होते ही नहीं लेकिन वह दिखने में फिश की तरह होती है यह बात भूल की हो रही है जॉल आप ऐसा मत सोचे हैं पड़तर टाइम की कोई जॉल आप इनसे फिशिस का प्रिशन वारी ठीक है नेक्स है अब यह पुर्शन है विच फॉल इंग वाज फिश लाइक रैप्टाइल मचली की तरह का रैप्टाइल कौन था इसमें से अब देखिए एंसे इसके अंदर यह एक्जाम्पल्स दे रहे हैं यह बिसीकली सारे के सारे डिफरेंट टाइप जैसे टाइनोसारस रैक्स ठीक है इक्थियोसारस अब अपने को पाइलोजी बेसिक आनी चीए यह को बहुत हाई-फाई साइंस नहीं है जिसको अपन पढ़ रहे हैं आप एक्थियोलोजी स्टेडियो फिश है इसकिन से रिलेटेड ऐसे डाइनोसार्स जिनकी इसके यह ज इसी के समान सरी सरथ, नहीं फिश लाइट इस टी बॉड़ी में इस तरह था बांपी दो सारे जी के समीन पे रहने वाले थें यह ए पाया थेर? इससमें, अस्त नेक्स नेक्षेख केर इसी से आ रिलेकिटरी प्रियर तरहु को仔रो करने वाल तो इनौसी आ इसमें भैब से एह तो UCOL से सबस्तों आपको कि सॉन करें हों वह एकोर्डिन ऐसके साथ वाल Analytics एंप इसकंवर्जन के लिएल है केस्म है एकोर्ड के सॉमस्तू है अंच में चपनं देया है इस है ज्रों और सबसिक्षा साय liksom Saur means lizards, Saurology, ये एक वर्ड सिखा, This study of lizards, Icthyosaurus, Icthyo means अभी भी बताया मने आपको, Icthyo means skin related, fishes की जो skin है, यह उस से resemble खरता, अब Convertent Evolution आपको ने बताया कि यह different habitat में रहने वाले organism, जब एक ही habitat में आके रह जाये तो दोनों में एक से feature आ जाते हैं, अब निम लेकर में कौन सा सरी सरफ मतलब reptile, वेल मतलब mammal, reptile में mammal की तरह के character कब आएंगे, यह character अगर आए तो यह कहलाएंगे Convertent Evolution, as simple as this. Next result Diversification of Mammals on the Earth watch अब यह question ऐसा है जो पूछना चाहरा है, प्रत्वी पर संदारियों का वेविन रूपों में उत्पन होना कब हुआ था? अब इसमें एक option है, the diversification of reptiles, उसके बाद लिख रहा है, after the extinction of giant reptiles, फिर लिख रहा है, before the diversification of reptiles, फिर लिख रहा है, अब आपको इसमें थोड़ा सा geological time scales का idea होना चाहिए देखिए, geological time scales में आप जब पढ़ते हैं, कि एक era था paleozoic, उसके बाद आया mesozoic, अब mesozoic era के अंदर, जो period थे, वो थे Triassic, फिर था Jurassic, और फिर था Cretaceous, अब Triassic के अंदर, जो Protothereans थे, Protothereans आप जानते होंगे, एग लेंग मैमल्स हो कहते हैं, अंडे देने वाले इस्तंदारी होते हैं, उनका evolution हुआ, उसके बाद मैं, जो Jurassic period था, it was predominantly occupied by the dinosaurs, ये dinosaurs का जामाना था Jurassic period, then फिर आया Cretaceous, अब उस Cretaceous में आते, maximum dinosaurs जो थे, mass extinction हुआ, और उसके बाद मैं, फिर मैमल्स का दबदबा शुरू हुआ, मैमल्स की dominance उसके बाद शुरू हुए थी, अब आप इस question को read करें, इसमें पूचा के diversification of the mammals on the earth, diversification का मतलब है, उतके अंदर variations बहुत जादा पहलाओ, पहलाओ, जो कब हुआ, तो natural है, रप्टाइल के साथ नहीं होता है, आप्र एक्स्टिंशन जाएंट रप्टाइल का मतलब होता है, वो जी डायनसों आपन बात करें, इनके एक्स्टिंशन होने के बाद, फिर पूचा है, और इसके पहले और नहीं है, सब्सक्सटिंशन होता है, मैं तरह मुल्ण मुल्ण पहलीं कि इनके घैता है, इनके आपको ज्यान को झीड्या था है, इसमेंन अदिन को ज्यान है, कि Bundesregierung the massosaurs को जाने को ज़्याद है, agreement उन्हे रप्टाईल को जिए aजयifier हो, the following were responsible to override the South American fauna after the Continental Drift. इसमें देखे, सबसे पहले, आप Continental Drift जो है, इसका concept समझ लें, Continental Drift क्या है? Continental Drift means, अगर दो Continent या तो पहले से separate हों, वो Continent आपस में एक दूसरे से साथ मिल जाएं, या फिर पहले कोई Continent है वो दूसरे Continent से इस तरह का कोई Continental Changes आयाते हैं, तो वो Continental Drift है, अब Continental Drift में यह बता रखा है, विच ओग दो फॉलोविंग वर responsible to override the South American fauna after the Continental Drift. कौन सा जो है, वो इसमें जीवदारी मातीती है, विच लेनके पस्चार दक्षीनी अमेरिका के जटको उपर प्रभावी कुप से चा जाने के लिए जीवदारी, तो कौन से थे? नॉर्थ अमेरिकन flora, South American flora, North American fauna, South American fauna, कौन से हुए थे? North American fauna जो है, वो इसके लिए responsible है, तो North American fauna इसके उपर बीर देर dominant होते हैं, और वहाँ उनकी खूप सारी प्रभावी के लिए, तो यह जो थे पहले separate थे, अब यह जुड़ गया है, Continental dip का मतलब क्या है, माधियूपी विस्थापन कहता है ना English Hindi में इसको, अब विस्थापन हुआ तो जुड़ गया है, अब जुड़ गया है, तो यहां के जो जानवर थे, कौन से वाले? करनी वर थे खाने वर थे खाने वर थे खाने वर थे इतनी जिवाद है, तो यह जो पर नेक्स्ट चुड़ थे आप एक क्वेशन है, विज़े फोलाइंस्टर वास्ट विद ओर रिजेंब्लेंस तो एक एक आप इसमें एमन एवलूशन अले टोपिक किसका एगे, इमन अब आप दिमाग में राखो उपन इसको बढ़ रहे हैं, यह पर एक word बार बार काम में आता है उसका नाम है पिताकस मतलब होता है, हेट , ठीक है ने एक word अपन यहां पर लिख रहा है रामा पिताकस एक word पर आपन लिखने का मतलब होता है त्रिय आप शाधी त्रारीकास के साथ वड़ जूता है चुना अब एक है नशेटम आफ यह पूंचों में क्या पूंचे जा रहा है कि जो एप से द्यादा अधर रिजम्बल करता था यूमन से लहीं, not with man, ape से अधर रिजम्बल करता था, तो ape से अधर रिजम्बल करता था, drive, it was more like a man, it was more like an ape, यह कपी की तरह है, हिदी में हम आपन अपन आप को बोलता है, कपी की तरह था, तो इसमें correct option है, वो है, drive pitakas, ठीक है, यह तो बहुत बात के भी है, इसमें, सर ने बताई किया वैसे, यह NCIT के लाइन है, NCIT में दे रख़ा है कि यह एप जो इवोल्वे था, इसमें रामपी थेकर्स, तरह पी थेकर्स थे, रामपी थेकर्स के बारे में दे रख़ा है, more like man and drive pitakas more like app, यह इस नेक्स्ट चलते हैं, next question है, which of the following is considered as the anthropogenic evolution, anthropogenic evolution means, आप समझ रहे हो, anthropogenic means man-made, जिसको human ने अपने purpose के according evolve किया, इस तरह के जो है, वो उसके changes हो आये थे, वो सारे किस थे, आपके थे, managenitude, because, या anthropogenic evolution, तो anthropogenic, मैं फर्स्ट देखिए, natural selection of pesticide resistant varieties of pest, तो pesticide resistant varieties of pest, तो pesticide resistant varieties of pest की evolving, तो continue जैसे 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 pesticides का यूज होता गया है, वैसे कुछ पेस्ट जो हो उनके लिए resistant होते हैं, तो ये किसके तानवा, यूमन के continue pesticides का यूज करने का है, नेक्स्ट, natural selection of DDT resistant varieties of mosquito, तो mosquito को, mosquito की DDT resistant जो वराइटी इगोल होई, वो भी आइसिंगया राइथी जानवाई- राइदी करने के वा करने के प्दिज तो यह तीनों अगर देखें तो किस टैप की एवोलिशन है। आंप्रोपोजनीक इवॉलिशन है जो कि मैं वेड्ट वैंड इवॉलिशन है। एंत्रोपोजनिक एवलुशन का मतलत क्या है कि मैं मेड फेक्टर से जी एवलुशन हो आया है तो ने तुनले तीन उसी के एक्जाम्टल से है इसलिए आंसर हो गया फूर नेक्स अब ये पूछा के आया समय कॉशन नमारा 128, consider about the following conditions निम्लवी के परिस्तियों पर विचार कीजिये, पहली परिस्तितियों पर विचार कीजिये, पहली सीटियों निया कि लार्ज साइस पॉपूलेशन ये क्विशन भी मुझे लगता है सर ये, हाई इविन मरीविटी आपके लिए प्रिक्वेंसी बदलने के लिए किसकी जरूद होगी तो अलीफ रिक्वेंसी जो होती है अगर अपन बात करें एक स्मॉल साइज पॉपुलेशन तो उसको आप सबसे जल्दी डिस्टर्ब कर सकते हो स्मॉल साइज पॉपुलेशन तीक है उसके अलावा जब उसके अंदर क्या सकते हैं यह नेग्लीजीबल जीन म्यूटेशन अपने लाग साइज पॉपुलेशन यह एक अपने हाड़ी विडबल गलोब में पढ़ रखा है कि एक लाग साइज पॉपुलेशन होजी उसमें कंटीन्यू अगर रेंडम मैक्टिंग होते रहे कि उसमें जीन पूल कॉंस्टेंट बने रहता है इसमें यह दोनों फैक्ट थिअ प्रभ卫 सकता है कि समोल साइज पूपुलेशन गालतों से लुपुलेशन यह एक चैंगा सकता है क्योंकि the genetic gift इसले ही चेंज कर सकती है अचानक किसी पपूलेशन से जीन बहर माइग्रेचन हो गया हो इसके स्थ नटियोतल शेलेप्ज एसे उसuchenडियों wander unique झेंज़ हेसे सिर्फट गहसे सप्वेस्ट इस डिंग इन्टियों डिनीटन भी ने ढहेंगीदाट पर दन Respect यह जी का तब करेंद सकता है कि अप्शने के यह उप्सिंज निकल कि यह वादा निकल के रहा है रहा है वह लगबाग एक तु यह नहीं है सब्सक्राइब तो बी हो जाएगा रहा ईट इक इन अपने को करक्त अपनल्ञ동स्ट को णाफन में एक करना Soldier यह सलार्ड़ रेंडम लिएटिंगेसं गुपोप सिंग्सट न कर आए तक मिलागि उपेसा के श्क्राइटा यह मत nh Dre एसा नचेवर अ में कभी होता नहीं है कि अपने को यह करने का तरीका पता लग जाए कि इवलूशन किस एक्सटेंग तक हुआ है कितना इवलूशन हुआ है अपन कहते हैं कि सब्सक्राइब करने के लिए अपने पास मैं जो है सबसे अच्छा तरीका है वह है रडी बिनबर इक्वेशन में आपको द्यान है जीनन पूल को चेंज गरने वले फेक्टर्स फाइड बाइव ने इंग्लूट किया है जिन में कौन बॉंस होचकते हैं? Natural selection, gene mutation, genetic drift, gene migration में और एक इनके अंदर ये इसका natural selection है, clear, और gene flow है. ये ऐसे 5 factors हैं, जो इसको changes कर सकते हैं. सर्थ क्या होनी चीए? population, large size क्यों होनी चीए? और उसमें random mapping होनी चीए. Clear? Okay, next. अभी जगें? Next. Which of the following is closest known ancestor of the cycads? अभु चार्ट नहीं? अभु चार्ट नहीं? अभु चार्ट नहीं? ये आपके NCIT में चार्ट दे रखा है? इसके according आप देखें? ये देखेंजी है. तो इसमें, आप देखें, क्यारा है? अभी खार्ट नहीं क्यार है, ये वी जगें चार्ट आपके? अभु चार्ट नहीं क्यार्ट नहीं को चार्ट आपके? यह Dicotyl Dome, Monocotyl Dome and Cycles Cycles, Dicotyl Dome, Monocotyl Dome इनके closest ancestors कॉनसे है? Seed Funds तो तो आप प्रेक सकते हो अमस्र के जाना चीजिए Seed Funds प्रेयर? NCIT वेस्ट क्योशन है पुरा NCIT का जो फ्लोचार्ट है या आपको पहले भी कई बार बताया जा चुका है कि ये दोनो फ्लोचार्ट जो फ्लोरा एंड फोना की इवलुशन के फ्लोचार्ट रहे हैं वो दोनो ही एक्जाम के पॉंट और व्यूज है बहुत ही इंपोरेंट फ्लोचार्ट है वो पूरी इनकी डिटेयल स्टेडिया आपके लिए बहुत ही जरुए क्लिए? नेक्स्ट सब्सक्राइब विजोग फॉलेंग इस नौट रिवाल फ्रॉम्ट सौर फ्लोच थीकोडाट एंसेस्टर की कहता है सौरो मींज मैना भी आपको फूरी दर पले एक्स्पेंड किया था यहां से स्टार्ट हो रहा है यहां से स्टार्ट हो रहा है एक लाइन निखली यह एवोलुशन की लाइन यह देख रही है यह थीकोडाट जो है वह आप देख सकते हैं यहां पर इससे एक इवोलुशन की यह निकली किसकी निकली बड़्स अधिर नेक्स्ट इससे बर्ड सीवोल रहें बर्ड सीवोल हो रहें देखे आप अपर हैं घर्ट मैंबस मैंबस यह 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 लिए सो डायुट या यह सीनपसिेट से बतारा है, आएुनेपसित से पली कोशूरस तिर्यक्सृ। सो टेकोलोल थैससि gently, लिद मैसे pueblo है क्योंक्राव में नेगेटिव ध्क उसके according आपको देखना है कि कॉन सा इससे फोल नहीं हुआ है. ट्वर्टरस, बर्ड्स, ममल्स, म्माम्स, कro smiled at all, Dinosaurs. आप इसमें देखें, यह — पैर पैरो क्रोकोडाइव, बर्ड्स, दाइनोस। यह देखिये, बर्ड्स, क्रोकोडव, जा क्रोकोडाइव, दिनोस। दो दो करता है यह दो सब्सक्राइब मैं यह दिए यह है यह विए इसको फोकस ना पड़ेगा तो आप समझा मफाये यह यह से सवरोप्ष्ट यहां से सीधा लाइन गया और यह थिरफिट से रहा है नाम आपको इसको यह कहा है इस तरह की चीज इसको एक्सलायस कलकरों तरह के उसकी कहना पुरार रिखना से टम चेहां आए ऐसके आइन की पॉरत करते हैं जानी प्रकारी सांस के जैफिन आफिन दो खरिशन ओर जो कि आप डेग्स अब करें की जो आपके आपके वर्युन और एप्रिफ्केशन जूनों कि नीट are इसको लिए आपको और पको कि अपुए इसके लिए आप से अपने हाध से कोन साँतेगा किसे न को किसे कहा से ते इन को ना क Fitzgallu नियुशन को तो आपको पता होना चीए कि कौन किस किस के टाइवर्शिप इन से इवोल्व हुए क्लियर? अगे चले, next Select the corrective evolutionary sequence of members स्तंदारियों के सही विकाशियतियों का chain कीजिए इसमें आप देखिए पहला स्वरोपसिंट्स आप मेरेशियर, now the सिरेफिट्स, सिरेफियर, स्वरोपसिंट्स फिर टॉस किए स्टोंट्स सिरेफियर स्टो मेराद руки स्क्रीजाइब तर्टल्स अब प्रेशन किया पुछा है ये फ्लोचाइड पर या देखर है दो क्रेशन बने हैं अब दोनों क्रेशन में देखे इम्पोर्डेंट चीज कर्या है है यह बुछहा है sequence select the correct evolutionary sequence of memos की इवोलुशनली सीक्वेंस की करेक्ट शीक्वेंस आपको देखना हो जोचन का तो पहले में सोरॉपसिट थी पहले को सोर्स मतले में निये पहले को सोर्स का करेंग जोगए इसका नेक्स्ट इसनेप्सित और इसके बार इसके बार मेंब्स यह आप देख रहे हों इसके साथ आथा तो यह भी बीच में सीक्वेंशन ना तो ग्रेक्ट ग्रेंग नहीं नहीं रखाए इसमें तो डायरेक्ट की आगर रखाए सिनप्सिंट्स थारेप्सिंट्स एंड मैमॉस इस दर प्रेक्ट ऑप्ष्ण प्रेक्ट ऑप्ष्ण है पहले ही बता चुके आपको इसलिए बार-बार एक ही चीज़ को रिपीट करनी पड़ रही है कि उसको आप प्रेक्टिस किजिएगा बनाके देखिएगा अपने हाथ से करेंगे बहुत अच्छे से लर्ण हो जागा और रिपीट करना पड़ेगा आपको रिवाइस करना पड़ेगा नहीं तो बूल भी आते हैं नेक्स्ट एखिए लिए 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 यह गड़ड़ ओगा यहां पर गड़ड़ हो गया इसलिए अपने से पूछा गया मिसमें अपने को पेरानोडॉन यह एक फ्लाइंग रप्टाइट था इसके बारे में अपने बताते हैं तो यह एक फ्लाइंग रप्टाइट था इसको भी एक चार्ड में दिया हुआ है तो इसमें अपने को जो जीनिया है चार्ड दे रखाई स्टीगोसोर्स पे रहा एक इसके बारे में इसके बारे में डिस्कूर्शन है उसमें दे रखा इसका बाकी यह डगर-like teeth थे और कार्णी औरस था न बड़े-बड़े दांथ वाला था नुखी ले दांथ वाला था तो आपकारनी ओर अपिसली यह स्टेटमें या प्रशा जूँ जाए अपर रहे सा जला की कुच है पिसमें पुचा तो अंसर होया चना लुए सारस क्ष नेक्स next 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 max. human ancestors of column A and their brain capacity of column B and cell and drickr सब्चाइब जैसे जिसे human evolution हुआ वैसे वनकी cranial capacity बढई बढई वो थिक्षमता बढई civilization में development दूआ और कई एसे characters जो है वो समें continue evolve होते हैं जैसे अब देखिये कॉलम फर्स्ट में Homo erectus, Homo habilis, Homo sapiens Neanderthalensis and Homo sapiens Fossilis Homo erectus, इसकी cranial capacity कितनी रही है, Homo erectus की cranial capacity रही है 900cc, Homo habilis की cranial capacity 900cc, Homo habilis की cranial capacity 900cc, सबसे ज्यादा रही है, वो सबसे ज्यादा रही है, आप पड़ते हों के आपको जाना, और सबसे ज्यादा रही है, Homo sapiens Neanderthalensis, इनकी cranial capacity 1400cc रही है, और इसके बाद Homo sapiens Fossilis, जिसको आप पढ़ते हो, Cromagnan Man, Cromagnan Man की cranial capacity रही है, वो सबसे ज्यादा रही है, अब तक की सबसे ज्यादा cranial capacity जो रही है, वो Cromagnan Man, Homo sapiens Fossilis की रही है, और इसके according, correct option इसमें मैचिंग करें, क्या होना चाहिए, Homo erectus की 900cc, हomo habilis की 650-800, और यह इसमें है, A के साथ 2nd, B के साथ 4th, C Neanderthalensis, 400, C के साथ 3rd, और उसके बाद Momo sapiens Fossilis की रही है, सबसे जाला, 600, 1650cc. अब देखो, इसमें भी सरल है, सारी बात है बता दिया है, मैं एक extra point इसमें add कर रहा हूं, and that point is that again, you have to learn these capacities, you have to learn these capacities, we don't have any other option, rather I will say, आपको यह चीज लर्न करने पड़ेगे, सीखनी पड़ेगे, आपको याद करने ही पड़ेगे, तो ही आप इसको कर पाएंगे, इसलिए आपको आपको याद करने ही पड़ेगे, इसमें को शॉट्टर करने ही पड़ेगे, आपको याद करने ही पड़ेगे, clear? Next, which of the following ancestor is known as to be made prehistoric cave art, prehistoric cave art, cave art ता मतलब है, वो form है, चित्रकारी करना, यह लिख रहा है, इसमें देखिये, अब यह बाट जो है ना, Omosapiens Fossils, इसके लिए, इसमें आपको रहना, chromagnan mind जो था, उसमें, cave art जो है, वो सबसे पहले उसमें डव्लोपन थी, चित्रकारी की जो कला है, वो सबसे पहले, chromagnan mind ने इवोल हुई थी, और वो कैसे थे, वो वहां में रहते थे, वहां में रहते थे, वहां उसमें चित्रकारी करना शुरू कर दिया, उसके according, इसमें करेक्टांस रहा है, Homo sapiens Fossils, जो प्रोमagnan mind, clear? अरिक्रे जो आरे है, और वाते हैं, इसमें जो ज्टारी, पर एक ठीस सही होते है। वहां करें हैं, इरेक्तर इडरी किसके लिए रहाई रहा है, जो पैले कहले थे, स्टेक्ट के लना लगे थे, ऑनो हैबिस है, हुई है, इसको तूलमेकर या हैं अदि माना गया है और होदी अगर से लिए जाना है चाहला आपको जाना सोचलाइज होगे थे इन्हों ने एक आफ़ीज इन्की इन्की इसके साथ साथ अपने बुर्दों को तो प्नाना शुरू कर दिया था इसमें जो नॉमन्क्लेचर है अगर आप देंगे यह क्रोम अगौना यह फ्रांस में प्रांस में प्रोम गाली इन अब कुस घाटी अंधर इसके फॉसल मिलें इसका इसकी डूसरी बोन्स मिली तो उनके पेसिस पर इनका नॉमन्टलेचर है ऐसे ही जर्मानी वें इंडर खल वहाँ पे इसके फॉसल्स मिले वहाँ पे इसकी बोन्स वगारा मिली तो वहाँ से इसको अपन नाम लिया नियंडर फैर इस तो यह चीजें भी आप इसके साथ अगर लिंक कर लोगे तो मैं समझता हूँ याद करता है बोड़ा सा आसा आप इन चीज़ों है नहीं नेक्स्ट पिज़ों है विच अपनी खुद की बात कर दो इनसान की बात हो रही है ठीक है तो अपन सीधे यहां पर एग्जिस करते क्यों कोंकि यह सारे के सारे तो भाई 1.000.000 से पुराने है बहुत आसान सा सवाल है शेत्तर अजार से लेके 10,000 साल पहले कॉन आया तो अपन ही आया कि भात की तुछारे रही है वन रिलियन वाल है है गोसषर हो जाना स्वाल है इसमें अंशान सा सावल है इसमें सबसे happier, tadा ओश साथ है एग्या कोच हैacha है मिसमेच टेयर है। इसमें Homo habilis first tool maker, अभी आपको बताया है इससे previous question में चट चटी थी। Homo habilis first tool maker नहीं है। इन्होंने सबसे first time tools बनाने शुरू कर दिया। Homo erectus first time इन्होंने fire का use करना शुरू कर दिया था। यह भी correct है। उसके बाद Neanderthal में harbivore ancestor, यह incorrect है। मिसमेच टेयर हो गया। क्योंकि Neanderthal में जो किस टाफ है। यह carnivores, Carnivores थी जो जो बलग हो गया, इसका मिसमेच टेयर हो गया। इसके बाद वेकें chromagnan में जो अभी जस सर्ने पहली तोड़ी पहली बनाइती इसके बाद पहली अभी प्रांस के chromagnan valley से जो जिनके पोसल्स देखे रहे थे, वो chromagnan में इसमें तरिखा है, इसमें दिरिखा है, closest ancestor of modern day में, करेक्ट है, modern day में जो है, अदूनी कुमाना जो है, इसके जस्ट एंसेस्टर्स गुमाने गए है, वो chromagnan कुमाना, इसलिए ये ये भी करेक्ट है, इसमें मिसमेच्ट पेर, कौन सा होगा, उसके एकोर्ड़ी, आंस्वे, हाड़ो जाएगा, मिसमेच्ट है, क्यों मिसमेच्ट है, से आपको बताएंगे, क्यों मिसमेच्ट है, क्यों मिसमेच्ट है, क्यों मिसमेच्ट है, क्यों मिसमेच्ट है, वापस से वही बात भूंगित के आजाती है, आपको लर्न इस पॉइंट, पूरा का टोपिक चैटर इसी तरह का या कहीं दो लांक करने तुके लॉजिक नहीं लगा सकते तो बाद पता नहीं आप नहीं कर पाइए इसलिए इस तरह के चैप्टर शियोंकि नहीं पड़ रहे हैं नहीं नहीं लेकिन यहां पर आपको इस बिल्बूरे अलग अपरोच से बादना होता है और वो टेस्ट आपको डेवलप करना पड़ेगा बजबूरन चाहे खुशी से से लो या तो खुशी से कर लो नीवजो मोsite करना पड़ेगा तो यहां आ पढ़लना पड़ेगा स्सिर लिए है रिपज बेब्री द डो चार्य यह प्लेविज एक उसे ज्यादा रियर हो जाएगा अब देखिए यह लिमर और यह स्कॉट अब एक तो है यह मार्शुपील्स यह प्लेसेंटल्स यह तो क्या है यह हो गए मार्शुपीयल्स कर दो प्लीज अब इसमें अब इसमें दिक्क्ति यह तो अब इसमें आपको यह पता हुना जी की अच्छी प्लेसें यह उस्टेलीय श्रेंटल्स यह तो प्रल्ली एव वॉरुशन कैंप टो इवोलुशन ऑफ तो दिफ्रेंट लोकेस्ट तो यह तो ऑस्टेल्या ने बीवर अभी एवाल है और एषी में वह लेकिन यह वाले के वाल थे तो इनका आस्ट्रीलिया में एवलीश्न और इनका एस्ट्रीम एवलुश्न यह कहलाता परेश्य में गूसरे से मिलते लूते क्लॉश डbak एंड़ेडेड अश्येक पर्लॉदिक प्रजेंट पर सुरूब है। अब कलो। प्लॉसट एलेटेट इख साइए अधिया और फौल सुरूफालट प्रजेंट प्रजेंट इंट अभी नहीं करें wajr इस लेकशोल ने साथ चलने जो गभी मिलती है कौन सा प्रमाः गेला पे जोस आई थे पर मोगे दार्विंचों के द्वारों पस्तिक राया है जो भुग्रोफिकल विदेंस और क्यांक है evidence from branching descent, Darbynian theory in according to two concepts, branching descent and second natural selection, ये भी correct है, branching descent , evidence evidence from tylerine devolution and adaptive radiation, तीनो ही correct है ? all of these correct है , तो अरी बातने हैं ये सईफिरेध, आपर ये ज़ाभ और बायोग्रोफित तो ये इसका, तो की एक जला पे उसा इलेन में, तो दिफ्रेंट दिफ्रेंट अबिटेट में जैसे ही वो माइग्रेट हुई अलग अबिटेट में माइग्रेट होने के कारण उसमें बीग सेप में चंजर आते गए और वो एक अलग लग तरह की स्पीशिस को इवोल करने हुआ तो दार्विं तेट में तरह की ऐचिस को वो ऑबिटेट में वो फाय जोगलोफिकलेवइदेंस की कारे शका अई अचे मेग्रफिकलेवदेंस भी तरह करेंच पहला एक अपना जिश्टर भी आफल आधा जो पाये हैं तरह का चारण जोफोटारेक के धनीन की तरह के तो था बात आगई अभी जब इसक्स किया था यह जो आला था हौनसा वाला हमो है बिलीस तूल में करता है तूल में करता है अब इसमें आप देखो पुछा क्या है एसेंसियल एंड हंटेड विफ स्टोन वेपन से हंट करता है लेकिन फिर भी वो कार्मिवर्स में क्या करते थे वो फ्रूट्स खाते थे लेकिन वो जारों से सिकार करना जिया वो इन्होंने सुरू कर दिया था तो इसके लिए करेक्ट उस्टेलोपिथेकर्स है यह एक एप मैं है यानों का आपको ऑस्टेलोपिथेकर्स एप और यूमन इन दोनों के बीच एक कनेक्टिंग लिंक वो जो इनके दोनों के बीच कनेक्टिंग लिंक थी दोनों के कुछ करेक्टर्स जो है वो इसमें प्रेजेन थे इन्होंने सिकार करना शुरू कर दिया था लेकिन यह फिर भी कार्णी बोर्स नहीं थी क्लियर करेक्ट आंसलर और इसमें वर्ट की मीनिक पे जाए देखिए दे यह पर दक्षिंट कई बच्चे करें साब आस्टेलिया में आया था गए ऑस्टेलिया में यह आया साउथ अफरीका में आप आए और वहां से माइग्रेट करके फिर दूसरी लोकेशन पे गया था यह चीज आप ध्यान रखना कि जो आस्टेलों कि तकस था वह सारे काम करत देख लेकिन यह खाते थे फल ठीक है नैक्स्ट आप इसका फॉलाइंग इस नॉट रिलेटेट इस अब यह आस्टेलों पितैकस से रिलेड़ेट कौन सा नहीं है तो अब इसके अंदर यह एकि और पितैकस जो था उसका जो फॉसिल था उसका एक यह रेमां डार्ट ने ख जा शबर किया था तो यह जो दौनों थेना लूची और तौंग विए इसके फॉसिल से अलग अलग फॉसिल से बई पासल मिला तो एक शेर का नाम जहां पर मिला ता इसले नाम का तौंग विए लूची भी तरह के पॉसिल सा लेकिन वह एंडी मैं नहीं था ठीक है और यह तूलमेकर हैंडिमें जो किसके लिए अगा है अमो है इसके लिए अगा है इसका मतलब और स्टेलों के थेकर से कौन से रहे लेट नहीं है रहे हो आपके अगा किर है सब्सक्राइब वो यूज दर्म सर्वाइब अफिटेश्ट यहां पर वो यह लांट करने भात है अर्बर्ट स्पेंसर ना है सबसे पहले ही बताया था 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 कंसेट सर्वाइब बात मैं डार्विन ने इसको बढ़ी डीटेल में एक्प्लीन किया था नेक्ट रसेलेक्शन के साथ मैं एड़ करते हैं तो यहां पर रांशार इस अर्बर्ट स्पेंसर यह लांट करना पड़ेगा आपको यह नेक्स लगता है विचोग फॉलोओं इस इंकर्ट अपाउट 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 था होमो इरेक्टर्स के लिए इनकर्ट कोंश है होमो इरेक्टर्स गाना आपको होमो हैविलिस से इवोल्व है जिनमें ग्रेनियल कैपेसिटी बढ़कर 900 तो 1000 सिसी होगी थी जिनमें जावा मैन, पैकिंग मैन और एक तीसरा जाया वो इंके अंगर १त जैवा मैन, पैकिंग मैन वाय त्हू फिसल होगी थी हूल एए ये हुए वैरू हो उर्स इरेक्टर के थी तो हमो इरेक्टर्स में क्या रचा हैate कों शाम प्लिग है व्योर्ट इजनक्त पुचया इसके लिए इनकरक्त बलत है दो इसके लिए कों सा कि दिई लिए विए स्क तो ऑड है ने को सब्सक्राइब कर अनुड़ करने जानिन नुदे बाद है। क्यों में आम इसकी नरे हैं 12 पर छल्ब्र aboard इनोने फायर का use करना शुरू कर दिया था येех कर दिया और शिकार को मूकर खाना रोस्ते होजिद ने शुरू कर दिया थां तो अपन हेद Și इसके लिए यह भी correct होगया, उसके बार they evolved from the homohabilis, यह homohabilis से evolved होगय थे, यह भी इसका correct है, तो यह अभी आपको उससे पहले ही बता दिया था शारी, इसके homohabilis से evolved होगय और in cranial capacity increase होगय थी, और यह इसके लिए incorrect कुछा था, तो incorrect में क्या बताऊगे, they did not add the meat, यह meat नहीं आ clear, तो यह इसका homohabilis के लिए incorrect post को जाएगा, आपके लिए, यह आपके लिए, जो अब तक questions discussed किये हैं, उमीद है, आपको अच्छा लगा होगा, और कुछ questions के बारे में, concept based, लगब वैसे evolution है, तो आप समझ बारे हो इसमें, कि ज्यादा इसमें concept वर चीजे नहीं होती, कि फिर भी जहां concept लग रहा है, वहां आपके समझ बाया होगा, जहां आपको बताएं diversification, कैसे हो रहा है, flowchart के coding, वो चीजे, आप अच्छी तरह से समझें, और आगे next time मिलते हैं, next, गुरुदी किये, clear, okay, right, thank you very much for listening, thank you.